हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो माई यूटूब चैनल आयम खुशी फैशन डिजाइनर सो फ्रेंड्स आज मैंने आप लोगों के लिए लेके आई हूं हम ब्लाउज में हुक कैसे लगाते हैं और हुक का कांच कैसे करते हैं तो आप लोग मेरा वीडियो पूरा देखें देखें मेरे पास यह ब्लाउज है अब हम इस में प्लाउज में पहले कांच लगाना सीखेंगे कांच को कैसे बनाते हैं हूग कांच पहले ऐसे सुई में दागा डालेंगे फोर करके मैंने डबल करके डाला हुआ है और देखिए यहां पर तीन हुक आएंगे बैक हुक है यह ब्लाउच तो यहां पर मैं ऐसे पहले बना रही हूं देखिए फ्रेंट्स जैसे मैं बना रही हूं वैसे ही बनाना है पहले एक नॉट्स ऐसे बना लेंगे थोड़ा सा गैप करके यहां पर एक बन के रेडी हो चुका है अब इसी में हम सेम ऐसी ही दूसरा करेंगे इसी की उपर से यहां पर दूसरा आएगा यह को हैसे अगर हमें ज्याद़ा मोटा नहीं बनाना है तो हमें ऐसी ही दो लेइर पर ही हम इसमें कांज बनाना स्टार्ट कर सकते हैं बट मुझे थोड़ा सा मोटा चाहिए तो मैं यहां पर तीन लेयर की हूँ यह तीसरा लेयर हमारा कम्प्रिट हो गया है अब यहां पर देखें कैसे ही हम इसको मोडते हुए लाएंगे कैसे देखी पहले ऐसे अंगुठे में उसको ऊपर की और फसा लेंगे और यहां से पूरा बनाते बनाते लाश्ट तक ले आएंगे तो फ्रेंट्स ऐसे ही बनाना है तो देखे फ्रेंट्स बहुत प्यारा और फिनिशिंग से आता है तो फ्रेंट्स मेरा सिलाई क्लास सीखने के लिए आप लोग मुझे डियम करें और मुझे बताईए मैंने भी वर्क्शॉप लाई हूँ 15 दिन का है उसमें कोर्स है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अच्छे न्यू न्यू वीडियो पानी के लिए मेरे बिल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालू आप लोग को तुरंत मिल जाए तो देखे फ्रेंट्स मैंने यहां तक बना ली हूँ और आप देख सकते हैं कैसा डिजाइन आया है मैं भी थोड़ा क्लोज में दिखा देती हूँ यह देखे फ्रेंट्स ऐसे अंगोटे से फसाते हुए ऐसे लेके आना है पूरा कंप्रेट कर लेना है यहां तक है कि देखे फ्रेंट्स कुछ इस प्रकार से दिखेंगा और हमारा कंप्लेट हो चुका है बस हम इसमें अब यहां से ऐसे पीछे की और निकाल लेंगे धागा और लॉक कर देंगे सिलाई को तो कुछ इस प्रकार से दिखेंगा यहां पर इसलाई लॉक हो जाएगी अब सेकेंड वाला बनाएंगे फिर थर्ड वाला है देखे फिर्म्स कुछ इस प्रकार से दिखेगा इसमें फिनीशिंग और एक दम अच्छा बन जाता है हूप वाला काच यह हम center वाला बनाये लेंगे वैसे ही उसी प्रकार से पहले हम 3 layer कर लेंगे 3 layer के बाद फिर वैसे यंगूटे से फसाते हुए सुए अंदर की और धागे की अंदर की और डालते डालते हम इसमें गूते चले जाएंगे चोटी के जैसे इसमें बहुत प्यारा layer आता है ऐसे तो देखे friends ऐसे ऐसे बना लेना है हमें आप मुझे follow करिए आप मेरे चैनल को subscribe करिए और देखे like share comment करिए friends आप लोग बताईए मैं रोज आप लोग के लिए ऐसी अच्छे ची वीडियो लाते रहूंगी तो देखे friends ये भी हमारा complete हो गया है अब हम second complete कर चुके हैं अब third वाला बना लेंगे ऐसे ही इसी प्रकार से हम पूरे कांच बना लेंगे आप लोग मुझे comment में बताईए आप लोग को समझा है कि ने तो मैं आप लोग के लिए और भी दूसरी वीडियो लाओंगी जो अच्छे से फिनिशिंग से आपको और अच्छे से दिखेगा मेरे स्लाई क्लास को भी जॉइन करिये friends मैं उसमें स्टार्टिंग से पूरा सिखाने वाली हूं जल्दी जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक शेयर कमेंट करिये friends और बताईए कैसा लगा आप लोग को तो देखे फ्रेंड्स यहां पर हम ऐसे हुक लगा लेंगे ऐसे ही सिलते हुए चले आएंगे पहले हुक को हम नीचे की और से लगाते हैं ऐसे दोनों तरफ और कपड़े के अंदर ही हुक को रख के लगाया जाता है हुक हमारा कपड़े के बाहर में ही जाता है कपड़े के अंदर ही लगता है कुछ इस प्रकार से लगाएंगे तो देखे फ्रेंड्स ऐसे ही लगा लेंगे ऐसे लगाते हुए चले आएंगे हम पूरे हुख को कम्प्रेट कर लेंगे तीन हुख हमें ऐसे ही सिलना है नीचे के और सिलने के बाद उपर के और ऐसे मोड के हम सिलते हैं उपर के और अगर नहीं सिले हम तो हुख हमारा नीचे के और ऐसे खिचाओ आ जाता है जैसे कि हम अगर वो कांच में फसाते हैं तो वो हुख ऐसे उटके दिखता है और बेकार दिखता है तो उपर के और सिलना बहुत जरूरी होता है हुख में तो यह हमारा complete हो चुका है तो देखे फ्रेंड्स एक hook लग गया है अब दूसरा hook लगाएंगे तो देखे फ्रेंड्स मेरे hook ready हो चुके हैं तीनों मैंने complete कर लिया है अब देखे इसमें हम काच में कैसे फसाते हैं hook को इस प्रकार से फसा लेंगे तो देखे फ्रेंड्स हमारा hook ready हो चुका है मेरे चैनल को like, share, comment करिये thank you watching for my video मिलते हैं अगली वीडियो में फ्रेंड्स बाबाई